नमस्कार, SPN9news देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं मानसी जायसवाल। राजस्थान विधानसभा चुनाव से पहले यहां पर राजस-, राजस्थान में ashok gehlot और sachin pilot के बीच में बड़ी टक्कर देखने को मिल रही है। घमासान कम होने का नाम नहीं ले रहा है। कांग्रेस आलाकमान ये दावा कर रहा है कि sachin pilot और ashok gehlot के बीच में सब कुछ ठीक है, दोनों मिलकर भारतीय जनता पार्टी को कड़ी टक्कर देंगे। लेकिन यहाँ पर जो आ, मसला गर्माता हुआ नजर आ रहा है वो मुख्यमंत्री पद को लेकर के है। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि sachin pilot मुख्यमंत्री का पद चाहते हैं, लेकिन ashok gehlot उनके उनके लिए ये कुर्सी छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन अब बताया जा रहा है, सूत्रों के हवाले से जो जानकारी मिल रही है वो ये है कि sachin pilot अपनी नई पार्टी बनाने की कोशिश कर रहे हैं। जी हाँ, आपको बता दें उनकी तैयारियां चल रही हैं। इस वक्त की बड़ी खबर जो अगर हम अपने दर्शकों को बताएं तो यही है कि एक जो बात लगातार कही जा रही है कि प्रशांत किशोर के संपर्क में यहाँ पर नजर आ रहे हैं sachin pilot और पायलट बीजेपी नेताओं के खिलाफ एक्शन समेत कई अन्य मांगों पर अड़े हुए हैं फिलहाल। लेकिन बीते दिनों कांग्रेस आलाकमान के सामने गहलोत और sachin pilot की पेशी भी हुई थी, जिसके बाद दावा किया गया कि सब कुछ ठीक हो गया है। हालांकि ये पूरी तरह सच नहीं है। दरअसल आने वाले दिनों में पायलट राजस्थान की राजनीति में बड़ा धमाका कर सकते हैं। सूत्रों की माने तो पायलट इसी महीने नई पार्टी लॉन्च कर सकते हैं। चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर की आईपैक की सेवाएं भी sachin pilot ले रहे हैं। मालूम हो कि आईपैक प्रशांत किशोर की संस्था रही है, जिसने पश्चिम बंगाल, पंजाब, बिहार और आदि में कई दलों को चुनाव जितवाने में मदद की है। एक रिपोर्ट में दावा किया गया है कि sachin pilot ने अपने इरादे स्पष्ट कर लिए हैं। आईपैक के एक वरिष्ठ सूत्र ने एक न्यूज़ एजेंसी को बताया है कि पायलट ने कुछ समय पहले उनकी सेवाएं ली थी और पायलट दो से तीन सप्ताह में अपनी खुद की राजनीतिक पार्टी लॉन्च करेंगे। यानी कि बड़ा जो यहाँ पर बात कही जा रही है वो ये है कि इन सब अटकलों के बीच में sachin pilot अपनी पार्टी बना सकते हैं यहाँ पर, यानी कि कांग्रेस पार्टी को बड़ा झटका दे सकते हैं। पहले कयास लगाया जाता है कि भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो सकते हैं या फिर अपनी नई पार्टी बना सकते हैं। तो यहाँ पर सूत्रों के हवाले से जो जानकारी मिल रही है वो ये है कि sachin pilot अपनी पार्टी बनाने की यहाँ पर तैयारियों में जुट गए हैं। बहरहाल अगर ऐसा होता है तो यहाँ पर कांग्रेस की क्या स्थिति देखने को मिलेगी, क्योंकि राजस्थान में इस साल के अंत में विधानसभा चुनाव होने हैं। ऐसे में क्या कांग्रेस पार्टी को मुंह की खानी पड़ेगी या भारतीय जनता पार्टी कोई नई रणनीति बनाते हुए नजर आएगी? आप इस पूरे मामले पर क्या सोचते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए SPN9।